मशूर गायक वकवाल शंकर संभू के बेटे संगीतकार राम शंकर परिवार ने ख्वाजा के दर पेश किये मख्मली चादर और अकीदत के फूल वही मुद्ध प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहन की भेजी चादर ख्वाजा की मजार पर पेश नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुरेश जैसिंगानी कंसल्डेंट फिजीशन शुभोम होस्पिटल वेशानलगर से बात कर रहा हूं दोस्तों 96 में जेलन मेडिकल कॉलेज से एमडी करने के बाद मैंने अपने इसनस्तान प्रावब किया था तब से विगत 25 सालों से हम लोग लगाता जनता की सेवा कर रहे हैं अगर आप इन किसी भी बीमारियों से ग्रसित हैं आप हमसे परामश ले सकते हैं धन्यवाद अजमेर सूफी संथ ख्वाजा मौईनुदीन हसन चिश्टी की दरगा में अपने परिवार के साथ मशूर गायक संगीत कार राम शंकर उनके बेटे आदित शंकर बेटी इसनिया शंकर ने जियारत की उन्होंने गरीब नवास की मजार पर मकमली चादर और अकीदत के फूल पेश कर अपने आने वाले इल्बम की कामयाभी के लिए मन्नत मागी उन्हें सेयद कमाल मुहम्मद वे सेयद नजर मुहम्मद ने जियारत कराई सेयद अजर मुहम्मद ने दस्तारबंदी की और सेयद शकील मुहम्मद ने तबर्रुक भेट किया अपने जमाने के मशूर सुफी कवाल रहे शंकर संबू के बेटे राम शंकर हैं जिनका आने वाला नया अल्बम अंदाज ए खुश्रो हजरत अमीर खुश्रो के कलारों पर आधरित है जो जल्द ही रिलीज होने वाला है खासकर इसी आल्बम के लिए दरबारे खुश्रो में दुआ मांगी है कि कामयाभी मिले राम शंकर ने बताए कि कई पीडियों से उनक एदाडी श्री राम शंकर जी हम मेरे बच्पन से हमें यही सिखाया गया है कि हमारे पूरवज मेरे दादा जी ने पूरी जिन्टगी मतलब खुशागरी नवाज बाबा के कलाम गाए हैं और इतना नवाजा है उन्हें हमारी पूरी फामली बहुत जादा मानती है हम हर साल आते हैं और बस हमारी यही दूआ है कि हम हमारी हाजरी सरकार कबूल करें और मैंने भी सरकार की शान में कुछ कलाम गाए हैं जो कि बहुत जल्दी रिलीस होंगे तो मेरी बस यही दूआ है कि सरकार मेरी बस यही प्रातना है कि लोगों को बहुत बहुत जादा अच्छा ल इषिया सिंगिंग सूपरस्टार की विनर हूँ और रिसन्टी सूपरस्टार सिंगर की फाइनलिस्ट भी हूँ तो सरकार के करम से बहुत जादा प्यार दे रहे हैं, लोग बहुत प्यार मिल रहा है और बस यही दूआ है कि assistir जो प्यार मिलता रहे जो भी लोग जो हमारे ogeneous supportive Design को इतना पसंद करते रहे ये so whenume na आफट जहारे जॉननरस के गाने सारे के गाने इतना सुंडियों और मेरी मेरा यही मानना है कि लोगों को सारे जॉनर के गाने, सूफी, कव्वाली, भजन, जितने भी गाने हैं जो भगवान को डेडिकेटेड है, वो सारे हमें सुनने चाहिए और सारे हमें अच्छे लगने चाहिए। मेरी बहन स्निया शंकर और मेरी मा बीना शंकर के साथ, सरकार से यह दूआ है कि इतने सालों से, जैसे प्यार से बुलाते आए हैं, आगे भी ऐसे बुलाते रहे हैं मेरे दादा श्री शंकर शंभूजी उन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी अैसे ही कवाली गाई है और हम भी इनके पाद चिन्यों पर चलने की कोशिश कर रहे हैं, जो उन्होंने सिखाया है, जो हमारे पिता जी ने सिखाया है आपकी तरफ से कोई अलमाँ, आपने कुछाया है इदर भी निगाहे करम मेरे ख्वाजा घरीबों का रख लो भर ऑँ मेरे ख्वाजा घरीबों का रख लो भर ऑँ मेरे ख्वाजा अधर भी निगाहे करम मेरे ख्वाजा असलम अल verdi नव्यव्यक्षर नमस्कार मैं हूँ फ्लेबैक सिंगर मियूजिक डिरेक्टर राम शंकर मुंबई से और मैं आज अपने फैमिली के साथ, मेरे बेटे आदिती शंकर के साथ, मेरी बेटी सनिहा शंकर के साथ, मेरी वाइफ के साथ, सरकार गरीब नवाज में हाजरी दिने आया हूँ اور میری حاضری کروائی ہے ہمارے وکیل صاحب جناب سید کمال محمد صاحب جناب سید نظر محمد صاحب جناب سید شکیل محمد صاحب اور ان کے صحابہ زادہ آزہر صاحب ان سب نے حاضری کروائی ہے سرکار غریب نواز کے احسان شریف میں اور میں پیڑیوں سے یہاں سرکار کے دربار میں آتا ہوں میرے والد صاحب مشہور قوال جناب شنکر شمبو صاحب یہاں پر سرکار میں حاضری دیتے تھے और सरकार नहीं उन्हें नमाजा था खाजा पसंद का खिताब उन्हें मिला था फना फिल्मोईन का खिताब उन्हें मिला था तो उन्हीं के दिखाएवे रास्ते पे हम चल रहे हैं सरकार के यां हाजरी देने हर साल आते हैं और बीच में भी सरकार जब बुला लेते हैं तो आ जाते हैं और आप सब की दुआउं से मेरा बेटा अधित शंकर ये भी बहुत अच्छा माशालला गा रहा है म्यूजिक डिरेक्शन कर रहा है मेरी बेटी सनिहा शंकर ये भी प्लेबैक सिंगर है बहुत अच्छा काम कर रहा है ये सरकार का करम है और आप सबसे बस यही हम दुआ करेंगे कि हमारी हाजी कबूलो रूख हमारे हुंоду चैका में düşünचा जणी हृआा मेरे बहुत से अलम वीनस, टिपश, टी सिरीस से निकले हुए हैं और मेरे वाली साब ने तो पूरी जिन्दगी सरकार की ही कवलियां गाई है, इनी के कलाम पढ़े हैं और इनी का करम रहा है उन पे, और बेटा भी मेरा गा रहा है, सब ही हम गा रहे हैं, और अभी हाल ही में मैंने एक बहुत बड़ा अलबम किया है, हजरत अमीर खुसरो रहम लोग नहीं जिसे गाते हैं, तो वो मैंने रिकॉर्ड किया है, बहुत जल्दी वो मार्केट में आ जाएगा सरकार के करम से, तो बस सरकार हमारी सब के हादिरी कुबल फरम फ्रम फरम्आएं, और जो हमारे देश में यह जो करोना महा मारी है, इसे जल से जल खतम करे और हम फिर से उसी तरह से यहां पर हाजरियां दे और आएं और हम एक दूसरे के साथ मिलके हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई, सारी कौम के लोग मिलके सरकार में हाजरियां दे खिदमत करें यही दुआ है। और नियर कनक श्री गार्डन जवाहर नगर अजमे। ने सबी को जयारत कराई और तब रुख भेट किया। जयारत के बाद मुक्हमंत्री शिवटास्टिंग चोहन दौरा भेजा गया संदेश भी पड़ा गया। हर साल की तरह इस साल भी हजरत खौदा गरीब नवाद रह्मतुल्ला अले के उर्स मुबारक मौके पर मदब देश हमारे सूबे के हरदल अजीज वजीर आला मौतरम जनाब सिवरास्टिंग चोहन साहब ने अकीदत के फूलों के साथ हिंदे के राज़ा हज़त खौदागरी बनौद रहमतुल्ला अले की बारगा में चादर सरी पेश किया। और उन्होंने ये द्वा मांगी है कि हमारा मदब देश खुशाल रहे, तरक्की करे, आपसी सद्भा और भाईचारा बना रहे। लगबग जब से वो मुक्मंतरी बने हैं, हर साल अलह ताला का शुक्र है, उनकी जाने से चादर सरी पेश करने का मुझे सर्फ हासिल होता है, तो आठ सुनौमे और सुनुवारक मौके पर भी मैं चादर सरी बने कर हिंदे के राज़ा हज़त खौदागरी बनाद रहमतुल मोबाइल की दुकार, जहां आपको मिलेंगे हर ब्रैंड के लेटेस्ट मोबाइल और असेसरी जो भी सबसे कम और किफायती दरूपर, मोहन वोच एंड मोबाइल कजरी रोड, नसीराबाद रोड, वैशारी नगर और स्टेशन रोड अजमेर अजमेर